Hello friends, आज हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में 5 top tips and tricks for CUET, जिससे आप CUET में बहुत अच्छा स्कोर कर सकते हैं और अच्छा स्कोर आएगी, अच्छी रैंक आएगी तो आप बहुत ही टॉप यूनिवर्सिटी में एडमिशन ले सकते हैं। तो इनको 5 टिप्स एंड ट्रिक्स को कभी ना भूलें। हम वन बाई वन करके एक एक टिप्स हम डिस्कस करेंगे। पहली टिप्स है कि be familiar with the pattern and syllabus. Syllabus और पैटर्न को बहुत ही अच्छे तरीके से समझ लेना है कि पेपर का नेचर क्या है, पेपर में क्या कौन कौन सा सिलेबस आएगा और पेपर का पैटर्न क्या है, क्योंकि एक्चुअल में ये चीज़ें समझ में आती हैं तो 20% तक अपना लगभग चीज़ें क्लियर हो जाती हैं कि पेपर पैटर्न क्या है और सिलेबस क्या है, बहुत ही बारीकी से, क्योंकि सिलेबस से ज़्यादा फालतू की चीज़ें नहीं पढ़नी और फालतू की चीज़ें एग्जाम में आती भी नहीं है। यदि आप सिलेबस ओरिएंटेड चीज़ें पढ़ते हैं तो आपके सिलेक्शन के ऑप्शंस जो चांसेज हैं वो बढ़ जाते हैं। सेकंड है कि आपको जो यूनिवर्सिटी और इंस्टीट्यूट है वो सबको लिस्ट करना है अकॉर्डिंग टू your choice है कि हमें कौन सी यूनिवर्सिटी में जाना है, कौन सी यूनिवर्सिटी में दाखिला लेना है और उस यूनिवर्सिटी के अकॉर्डिंग आपको आपकी स्टडी करनी है। ऐसे नहीं कि आप स्टडी करते जा रहे हो और जिस टॉप यूनिवर्सिटी में आप एडमिशन लेना चाहते हो उसके अकॉर्डिंग आप स्टडी नहीं कर रहे, आपका स्कोर ही नहीं बढ़ रहा, तो वो आपके काम का नहीं है। तो आपको जो भी इंस्टीट्यूट और जो भी यूनिवर्सिटी है उनकी लिस्ट बनानी है और उस लिस्ट के अकॉर्डिंग जितनी टॉप पे वो हैं उसके अकॉर्डिंग आपको बहुत ही ज़्यादा मेहनत करनी है। थर्ड is mock exams. जितने से ज़्यादा से ज़्यादा आपको मॉक टेस्ट आप दे सको, क्योंकि मॉक टेस्ट से आपकी स्पीड, एक्यूरेसी और आपको एक्चुअल एग्जाम का एनालिसिस होता है कि आप कहाँ स्टैंड कर रहे हो, कितने परसेंट आप स्कोर कर पा रहे हो, कहाँ कहाँ आपको इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है, तो वो सब आपको लिस्ट करने को मिल जाता है कि मॉक टेस्ट से आपको अपना जो सेल्फ एनालिसिस है वो करने को मिलता है। तो जितने ज़्यादा से ज़्यादा मॉक टेस्ट आप दे सको, चाहे किसी भी वेबसाइट के खरीद सकते हो, वो वेबसाइट भी हम आपको बताएंगे आगे वाले वीडियो में कि कहाँ से आप मॉक टेस्ट पेपर दो। नेक्स्ट फोर्थ है रीड न्यूज़पेपर्स रेगुलरली। इसका क्या इंपॉर्टेंस है, आप देखोगे कि ये तो कुछ अलग ही आ गया कि रीड न्यूज़पेपर्स। क्या न्यूज़पेपर हम CUET के अपडेट्स के लिए पढ़े? नहीं, क्योंकि आपके वहाँ पे लैंग्वेज पार्ट भी आ रहा है और इंग्लिश में यदि वोकैब आपको बहुत अच्छी करनी है, आपको करंट अफेयर्स आएगा जनरल टेस्ट में, करंट अफेयर्स बहुत अच्छा करना है, वोकैब अच्छी करनी है, जनरल जो करंट के इवेंट्स हैं उनको बहुत अच्छे से स्ट्रॉन्ग करना है, तो आपको न्यूज़पेपर रेगुलर पढ़ने पड़ेंगे। लास्ट है स्टे अपडेटेड। CUET के हर अपडेट के बारे में, हर न्यूज़ के बारे में आपको अपडेट रहना चाहिए। कभी सिलेबस चेंज हो सकता है, कभी पेपर पैटर्न चेंज हो सकता है, कभी एग्जाम, क्योंकि आपका एग्जाम की डेट भी पोस्टपोन्ड हो सकती है, एग्जाम कब है, कितने बजे जाना है, क्या करना है, ये सब जितने भी टाइप की इन्फॉर्मेशन है, क्योंकि उस टाइम आपको एग्जाम के टाइम में टेंशन नहीं लेना पड़ेगा यदि आप रेगुलर अपडेट रहोगे तो। ये 5 टॉप टिप्स एंड ट्रिक्स थी जो आपके साथ डिस्कस किया। I hope आप इन पांचों को बहुत ही अच्छे तरीके से फॉलो करोगे। Thank you.